एवरीवन, आप सभी का स्वागत है एक नए वीडियो, एक नए इंटरव्यू पर। मैं हूं मुन्ना कुमार और आप देखना शुरू कर चुके हैं Munna Sir's Lecture. आज मेरे साथ जो गेस्ट है उसका नाम है FA Rajan Sir. तो Rajan Sir को वैसे तो सभी लोग जानते हैं, जो भी कॉमर्स स्ट्रीम के बच्चे हैं, जो भी कॉमर्स बैकग्राउंड के लोग हैं, उनके अलावा बहुत सारे लोग Rajan Sir को जानते हैं। The commerce villa जो एक इंस्टीट्यूशन है हमारे त्रिवेणीगंज में कॉमर्स का, उनके Director हैं सर। तो सर से बात करने के लिए आज मैं सर को अपने शो पर आमंत्रित किया हूं और सर मेरे शो पर मौजूद है। तो सर से मैं क्वेश्चन ये करूंगा कि बहुत सारे बच्चे साइंस के बारे में उसकी सारी क्लैरिटी रहती है, आर्ट के बारे में सारा उनके पास में इंफॉर्मेशन रहता है, लेकिन जब बात कॉमर्स की आती है तो कहीं ना कहीं उसके मन में काफ़ी सारी उलझनें पैदा होने लगती है। तो कॉमर्स का उलझन कैसे ख़त्म हो, एक कॉमर्स के टीचर से बेहतर इसके बारे में जानकारी हमें कौन दे सकता है। इसी सिलसिले में सर से पहले मैंने डिस्कशन किया कि सर मैं आपका एक इंटरव्यू करना चाहता हूँ और सर इसके लिए तैयार थे। तो Rajan Sir, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है कि आपने इतना कीमती समय मुझे दिया।
धन्यवाद आपका।
सर, सबसे पहला जो मेरा सवाल है वो ये है कि आपके नाम के पहले FA लगता है और बहुत लोगों को FA के बारे में पता नहीं है। डॉक्टर, इंजीनियर, प्रोफेसर सब जानते हैं, लेकिन FA के बारे में पता नहीं है। तो जरा पहले हमें इसके बारे में बताइए।
जी ज़रूर। FA का मतलब होता है फॉरेंसिक अकाउंटेंट, और ये इनका काम जो होता है, जैसे मनी लॉन्ड्रिंग या जितने भी प्रकार के स्कैम होते हैं, घोटाले होते हैं, इनका उजागर करना इनका काम होता है।
जी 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 जी
खास करके जब अकाउंटिंग बेस जब एरिया में आप जाएंगे या कोई भी हिसाब किताब की एरिया में जब जाएंगे तो वहाँ पे कहीं पे अगर गोलमाल होता है, ठीक है, जैसे मान लिया कहीं गोलमाल होता है, उस गोलमाल का उजागर करना, कहीं पे स्कैम हुआ, घोटाला हुआ, उसका उजागर करना।
जी जी
तो मैं किसी का नाम नहीं लूँगा, मैंने बहुत सारे ऐसे स्कीम का पर्दाफाश भी किया है इसे अपने लाइफ में, बहुत सारे ऑडिट भी किए हैं।
जी जी
इसको फॉरेंसिक ऑडिट जो किया जाता है, इसमें ज़्यादातर जो ऑडिटिंग का काम जो होता है इंटरनल चेक एक्सटर्नल चेक का होता है, जो कि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जाके किया जाता है।
जी,
जैसे गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन हो गया, रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन हो गया, किसी भी प्रकार की ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है।
ये एक तरीके से भंडाफोड़ कह सकते हैं कैश के मामले में।
भंडाफोड़ नहीं, एक, एक नहीं, हाँ, इसको कैश के मामले में भी बोल सकते हैं हम लोग, भंडाफोड़ नहीं कह सकते इसको।
जी
इसको भंडाफोड़ कहिएगा तो फिर मतलब एक, एक बेइज्जती फील होगा एक टाइप का।
अच्छा।
मतलब इसको ये बोला जा सकता है कि जब कभी ऐसा मामला आता है तो सरकार इनको अपॉइंट करती है कि भाई वहाँ जाओ और चेक करो कि किस कैसे हुआ है ये।
जी। अच्छा, और आपने कई बार ये कारनामे कर चुके हैं।
हाँ हाँ ठीक है, नाम लेकिन नहीं बताऊंगा मैं इस प्लेसेस का, ठीक है, हाँ ये नाम नहीं बताऊँ।
चलिए <laughs> जी बिल्कुल, ऑन स्क्रीन मतलब जो है हम सर को इंसिस्ट भी नहीं करेंगे नाम बताने के लिए।
हाँ
सर, साइंस बैकग्राउंड के बारे में लगभग सभी बच्चे को पता होता है, आर्ट के बारे में पता होता है, लेकिन कॉमर्स स्ट्रीम के बारे में हमें लगता है, मुझे जहाँ तक लगता है, मैं भी एक टीचर हूँ और सात आठ साल से इस फील्ड में हूँ, तो कॉमर्स की जब बातें आती है तो बच्चे थोड़े से उलझ जाते हैं, कॉमर्स ले या ना ले, लेंगे तो क्या होगा नहीं होगा। तो सबसे पहले हमें कॉमर्स स्ट्रीम के बारे में बताइए कि ये है क्या।
जैसे मैं बता दूं आपको कि साइंस पढ़ने वाले बच्चे का सपना होता है डॉक्टर और इंजीनियर बनने का। मैं एनालाइज करके ही बता दूं तो बेहतर रहेगा, ठीक है।
बिल्कुल। जी।
और कॉमर्स पढ़ने वाले 99% बच्चों का सपना होता है वो चार्टर्ड अकाउंटेंट बने।
जी।
और चार्टर्ड अकाउंटेंट का काम होता है सरकार और पब्लिक के बीच रिलेशन क्रिएट करना, सरकार और पब्लिक के बीच इंटरमीडिएटर्स का वर्क करना, सरकार को पब्लिक से टैक्स दिलवाना।
जी।
और दूसरा करियर ग्राफ इसका है CMA, cost and management accountant, जिसका काम होता है दुनिया में बनी जितनी भी वस्तुएं हैं उनका मूल्य तय करना।
जी। जी। जी।
और तीसरा करियर ग्राफ देता है CS, कंपनी सेक्रेटरी। ये एक प्रकार का लॉयर होता है जो कि बिजनेस को हैंडल करता है, जो बिजनेस के बारे में बताता है, बिजनेस में कौन सा रूल रेगुलेशंस फॉलो किया जाना चाहिए, अगर पार्टनरशिप करेंगे तो कौन सा रूल फॉलो होगा, कंपनी खोलेंगे तो कौन सा रूल फॉलो होगा, इन सारी चीज़ों के बारे में जानकारी देता है।
जी।
और प्रत्येक कंपनी को एक सीएस कम से कम रखना पड़ता है जिसकी टर्नओवर कम से कम 2 करोड़ रुपए साल की है।
अच्छा, तो यानी कि आपके कहने के मुताबिक कॉमर्स स्ट्रीम का जो एक कैरियर कह सकते हैं तीन है, सीए, सीएस, सीएमए। ये जी।
और एक मैं नई जानकारी बता दूं आपको, इस बार जैसे मैनेजमेंट पढ़ने वाले बच्चे होते हैं, जैसे आईआईएम आप सुने होंगे, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट, उसी प्रकार से भारत सरकार ने एक विधेयक पास किया है, उसका नाम है IIA, Indian Institute of Accountants, जो कि सीए लेवल का अकाउंटेंट्स तैयार करेगी आगे, क्योंकि सीए की काफ़ी कमी है आज भारत में, और भारत में अगर सीए की कमी है तो देश की अर्थव्यवस्था मजबूत कैसे होगी।
जी जी जी। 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 बिल्कुल।
तो इसके लिए आईआईए एक्ट भी आ गया है हमारे यहाँ, तो एक नया करियर ग्राफ हो गया IIA, Indian Institute of Accountant.
चलिए, बहुत अच्छे से सर आपने एक्सप्लेन किया। हमें लगता है कि बहुत बच्चे के मन में जो उलझन है ये वीडियो देखने के बाद में वो शायद दूर हो जाएंगे। सर हमें ये बताइए कि सीए, सीएस और सीएमए का जब आपने जिक्र किया, इसका कोर्स ड्यूरेशन क्या होता है, कितने दिनों की कोर्स होती है इसकी?
इसका कोर्स ड्यूरेशन की अगर बात करेंगे तो ये 3 साल 6 महीने में कंप्लीट हो जाता है।
सीए का।
हाँ,
चलिए सीएस और सीएमए का
सबका टाइम ड्यूरेशन सेम होता है, 3 साल 6 महीने, चार मतलब 4 साल के अंडर आपका कंप्लीट हो जाएगा डिग्री, ये लगभग 4 साल।
तीन साल छः महीने। तो यानी कि सर सीए, सीएस, सीएमए में सबसे बेस्ट कौन है तीनों में? अगर कैटेगरी किया जाए सर रैंकिंग वाइज वन टू थ्री, तो आप वन में किसको रखेंगे?
तीनों ती, तीनों अपने आप में बेस्ट है, ठीक है, तीनों अपने आप में बेस्ट है।
जी।
लेकिन क्या होता है, मैंने आपको सबसे पहले सर्वप्रथम बताया था कि कॉमर्स पढ़ने वाले 99% बच्चों का सपना होता है वो चार्टर्ड अकाउंटेंट करे।
सीए, बिल्कुल बिल्कुल। चलिए सर मुझे ये बताइए कि आप जब इतने अच्छे मतलब जो हैं पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, आप खुद फॉरेंसिक अकाउंटेंट बोले थे ना FA का, वो किए हुए हैं सर, फिर भी आपने कोई कंपनी वगैरह में इतना बड़ा पद आपको मिल सकता था, वो पद को छोड़ करके आप त्रिवेणीगंज एक छोटे से शहर में आपने एक इंस्टीट्यूशन की स्थापना की, इसके पीछे का वजह सर हमें बताइए।
जी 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 सर, मेरा जैसे कि बिहार के तमाम जो गार्जियंस होते हैं उनका भी सपना, उनका एक ही चीज़ होता है, मकसद होता है उनका बच्चा पढ़ लिख ले और गवर्नमेंट जॉब में चला जाए।
जी। जी।
मेरे भी पिताजी का यही सपना था कि बच्चा है और पढ़ लिख लिया, एम कॉम कर रखा है, फॉरेंसिक अकाउंटेंट कर रखा है, इतना पढ़ा है लिखा है तो कुछ ना कुछ करे, जॉब करे।
जी। बिल्कुल बिल्कुल।
तो मैं दिल्ली रहता था और अपने जीवन काल में मैंने काफ़ी संघर्ष भी झेला है।
जी।
लेकिन आ, मैंने देखा कि खास करके कॉमर्स एजुकेशन के प्रति इस एरिया के बच्चे का एकदम रुझान था ही नहीं। कॉमर्स बच्चा जानता तक नहीं था कि कॉमर्स होता क्या है। अगर या कॉमर्स जानता भी था तो उसमें पढ़ा क्या जाता ये पता ही नहीं था उसको।
बिल्कुल।
तो मेरा बस ये था कि मैं एक इंस्टीट्यूट खोलूं, ऐसा नहीं कि आत्मनिर्भर बोल के मैं एक इंस्टीट्यूट खोलूं और इंस्टीट्यूट एक लेवल का बने।
जी। जी।
मैं किसी खास इंस्टीट्यूट इंस्टीट्यूट का जिक्र नहीं करूंगा यहाँ पे आपके साथ में, लेकिन जितनी भी इंस्टीट्यूशंस थी मैं सोच रहा था कि मेरी इंस्टीट्यूशंस वर्ल्ड वाइड जानी जाए,
जी। जी। बिल्कुल बिल्कुल।
और मैंने उस पर काम करना शुरू किया। शुरुआती दौर में यहाँ पे बच्चे नहीं आते थे, चार पांच बच्चे आते थे और उस उन्हीं बच्चों से मेरा कभी मतलब कि मैं अपने पॉकेट मनी के लिए पिताजी से पैसा मांग लेता था, ठीक है कि पापा मुझे पैसा चाहिए था तो पापा दे देते थे।
अच्छा। जी।
लेकिन धीरे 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 करके स्टूडेंट का वो बोलते हैं ना कि मैं बढ़ता गया कारवां बढ़ता गया, वो वाला वो वाला था मेरे साथ में, हाँ वो वाला सीन हो गया।
सीन हो गया।
तो धीरे धीरे क्या हुआ कि यहाँ पे कॉमर्स के प्रति बच्चों का रुझान आया। अच्छे, सबसे बड़ा चीज़ है अच्छा रिजल्ट देने लगी इंस्टीट्यूट।
जी।
इंस्टीट्यूट अपने पहले साल में ही District Topper दे दी और बिहार बोर्ड यहाँ पे जो मैक्सिमम बच्चे यहाँ बिहार बोर्ड के होते हैं तो बिहार बोर्ड में टॉप टेन में रही, ठीक।
अच्छा। अच्छा।
और उसके बाद सेकेंड ईयर से प्रत्येक साल एक टारगेट ले रखी है कि बिहार बोर्ड के टॉप टेन में रहेगी इंस्टीट्यूट, और हमेशा रहती है, हाँ हर साल।
अच्छा। हर साल। जी, कोचिंग की स्थापना सर किस वर्ष हुई थी?
2015 में सर, 30 अक्टूबर 2015 को स्थापना हुई थी।
अच्छा, बहुत।
और उतना ही नहीं, इंस्टीट्यूशंस को best teacher innovation award HDFC bank द्वारा प्रत्येक साल मनोनीत किया जाता है।
चलिए तो सर बहुत बहुत शुभकामना आपको सर। सर मुझे ये बताइए कि आपने FA कंप्लीट करने के बाद आपने किसी कंपनी में जॉब किया था या कंप्लीट करने के बाद सीधा इंस्टीट्यूशन में आप आ गए थे?
कंप्लीट करने के बाद मैंने जॉब की, ठीक है, और वो जॉब मैंने जेनपैक्ट में किया था जॉब,
जी। कितने सर दिनों की अवधि लगभग उसकी कितनी हो?
तकरीबन दो महीने की अवधि थी मात्र।
जी।
उसके बाद मैंने रेजिग्नेशन दे दिया।
अच्छा सर, उसी दो महीने में जो एक्सपोज वाला मामला बोले थे उसी में हुआ था क्या सर?
नहीं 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 नहीं, ये एक्चुअल ये फाइलिंग का काम होता है, ठीक है।
जी जी।
ये हम आ, हम लोगों का एक टीम होता है, ठीक है, जो कि चार्टर्ड अकाउंटेंट का टीम होता है, ठीक है।
जी।
वो कंपनी है ऑलरेडी हम लोगों की, तो वो कंपनी के पास फाइल आता है, ये फाइल में यहाँ पे दिक्कत आ रही है, यहाँ पे किसी आ, मतलब कि ने देखा इस फाइल को, यहाँ पे दिक्कत आ रही है, तो इस फाइल को आप पुनः रीचेक करें।
अच्छा।
फॉरेंसिक अकाउंटिंग अकाउंटिंग का मतलब ये हो जाता है कि आप रीचेक अकाउंटिंग करें, जो अकाउंटिंग किया गया उसको रीचेक करना है।
चलिए बहुत अच्छा सर। सर 2015 से 2022 सात साल का सफ़र जो है आपका पूरा होने जा रहा है, तो कितने बच्चे आपके यहाँ से CA कंप्लीट किए हैं, बैंक में गए हैं, इनकम टैक्स वगैरह में गए, जरा इसके बारे में बताना चाहेंगे सर?
जी जी एकदम।
तकरीबन बैंक के मामले में अगर मैं बात करूं तो तकरीबन मेरे यहाँ से पचास साठ बच्चे बैंक में हैं।
पचास साठ बच्चे को बैंक में नौकरी मिली है।
हाँ, लग, लगभग प्राइवेट और नेशनलाइज दोनों बैंक मिला के, ठीक है।
जी जी जी।
और इनकम टैक्स की बात करें तो बाईस तेईस स्टूडेंट हैं मेरे जो कि इनकम टैक्स में भी है, कुछ S S C C G L के थ्रू भी गए हैं, ठीक है, कुछ एस एस सी के जो है मतलब कि टैक्स डिपार्टमेंट का जो स्पेशल एग्जाम होता है उसके थ्रू भी गए हैं।
जी। जी।
दो छात्र मेरे स्पेशलिस्ट ऑफिसर हैं बैंक में, ठीक है, हाँ एसओ जिसको बोल, बोलते हैं हम, ठीक है।
अच्छा, एसओ जिनको बोलते हैं। जी।
और अगर मैं बात करूं चार्टर्ड अकाउंटेंट की, तो चार्टर्ड अकाउंटेंट जो है प्रोसेस में अगर बात करेंगे तो बारह तेरह स्टूडेंट प्रोसेस में लास्ट उसका सेमेस्टर चल रहा है, क्योंकि ज़्यादा दिन तो इंस्टीट्यूट का हुआ नहीं है, ठीक है, सात साल ही हुआ है, ठीक है।
जी, सात साल हुआ लगभग। जी।
तो पहले पहला साल तक तो मतलब कि लोग इंटरमीडिएट करने नहीं आते तो सीए करने कहाँ से आएंगे, ठीक है।
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन चार अभी चार्टर्ड अकाउंटेंट मेरे काम कर रहे हैं।
यानी कि सब ये जितने भी बच्चे हैं सर ये त्रिवेणीगंज के ही हैं लगभग।
हाँ हाँ, लगभग इसी एरिया के हैं, कोई छातापुर के हैं, कोई जदिया के, कोई चरने के, लेकिन इसी एरिया के हैं लगभग।
चलिए, तो सर हमें एक और बात बताइए सर, जैसे सीए का जब आपने जिक्र किया तो बहुत लोगों का सपना होता है सीए बनने का। सर जब आप इतने अच्छे टीचर थे तो कभी आपने नहीं सोचा था कि मुझे सीए भी बनना है सर?
हाँ, ये बड़ा मार्केबल क्वेश्चन है आपका कि सर आपका, जैसे सर आप यहाँ कह रहे हैं कि सर आप चार्टर्ड अकाउंटेंट बनाते हैं,
जी। आप चार चार्टर्ड अकाउंटेंट सर दे चुके हैं और खुद सर कभी नहीं इसके बारे में सोचा, तो सर मेरे मन में एक प्रश्न आया था।
हाँ हाँ, नहीं नहीं नहीं, ज़रूरी है ये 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 क्वेश्चन ज़रूरी है सर।
जी जी।
जिस टाइम में मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट करना चाह रहा था, घर की बड़ी माली हालत थी सर, ठीक है, और घर में मतलब कि ऐसी स्थिति नहीं थी कि मुझे बाहर कहीं भेजा जाता, और उस टाइम में मुझे कोई सलाह देने वाला नहीं था, गाइडलाइन की कमी थी उस टाइम में, ठीक है।
जी। अच्छा। जी। मतलब गाइडलाइन की कमी कह सकते हैं। जी।
लेकिन आज वो जो मैंने मैंने जो कमियां देखी, वो कमियां अपने छात्रों में नहीं देखना चाहता हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल। यानी कि सर का कहना है कि सर जिन जिन परिस्थितियों से गुजरे हैं वो परिस्थिति से सर के बच्चे ना गुजरे, क्या सर यही कहना है?
बस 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 बस।
सर आखिरी मैसेज कॉमर्स के बच्चे को क्या देना चाहेंगे सर?
मैं ये कहना चाहता हूँ कि देखिए, करियर सारे सब्जेक्ट देते हैं, सारे स्ट्रीम अपने आप में सुपेरियर है, लेकिन आज दुनिया को ही नहीं, भारत को मैं पहले बात करूं, पहले दुनिया को तो बात की बात है, पहले भारत की मैं बात करूं, भारत को आर्थिक सबल बनाना है, और आर्थिक सबल बनाने के लिए मान लिया जाए कि कोई मुझे ही स्टाफ के रूप में रखेगा, कैसे रखेगा?
जी। जी जी जी। जी।
मैं किसी के यहाँ एज ए स्टाफ जाऊं, नौकर जाऊं, कैसे, कैसा नौकर चाहिए आपको?
जी।
मान लो कि मुन्ना जी ही मुझे एज ए नौकर अपने यहाँ अपॉइंट करते हैं, तो ये चाहेंगे कि इनके घर का गृहस्थी का सारा काम कर दूं, इनका अगर खेती बाड़ी है तो खेती बाड़ी में खाद पानी का जरूरत जहाँ पे हो वहाँ पे ये कर दूं, ट्रैक्टर इनका चला दूं।
बिल्कुल। जी। बिल्कुल।
ये चाहेंगे कि मल्टी वर्कर चाहिए, ये चाहेंगे कि ये जो राजन जी है हमारा मल्टीपर्पस वर्क कर दे।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल।
आज दुनिया में जितनी भी ऑर्गेनाइजेशन है वो चाहती है कि उसके यहाँ जो वर्कर आए वो मल्टी वर्कर आए, मल्टी टास्कर आए। और आप अगर मल्टी टास्कर बनना चाहते हैं तो कॉमर्स पढ़िए, आगे बढ़िए। और मेरी तमाम जो देख रहे हैं यहाँ पे छात्र जो देख रहे होंगे या कि तमाम जो गार्जियन देख रहे हैं, मेरा उनसे एक छोटा सा अपील है कि अपने बच्चों को उनके करियर के अकॉर्डिंग स्ट्रीम चुनने का मौका दें और उन पे थोपे नहीं। बच्चा तेज है साइंस पढ़ लो, बच्चा थोड़ा कमजोर है आर्ट्स पढ़ा दो, ऐसा नहीं। बच्चे को करियर ग्राफ में भेजें जहां करियर ग्राफ मिलता हो, जहां ये नहीं, मैं ये नहीं कर रहा हूं कि खाली कॉमर्स ही पढ़ा दिए, ऐसा जगह भेजे जो करियर देता हो, स्किल्ड दे, कि बच्चा आपका भूखा नहीं रहेगा। और मैं अंतिम तौर पे ये बोलना चाहूँगा कि जो मुन्ना जी हैं यहाँ पे हमारे बीच उपस्थित हैं और इनका चैनल ये काफ़ी दिनों से चैनल चला रहे हैं और, और मैं इनका वीडियो दो तीन चार वीडियो मैंने इनका देखा, काफ़ी अच्छा लगा और मुझे काफ़ी मोटिवेशन मिला।
जी।
ये एक लोगों से आज के दौर में, ये सोशल मीडिया का युग है, आज के दौर में लोगों से जुड़ने के लिए और जहाँ तक लोगों तक अपनी बातें रखने के लिए ये एक सबसे अच्छा माध्यम बन चुका है।
बिल्कुल सर।
और इसी माध्यम के सहारे मुन्ना जी ने मुझे आमंत्रित किया और मैं यहाँ आना मुनासिब नहीं, अपने आप को मतलब ये बोल सकता हूँ गौरवान्वित समझ रहा हूँ।
<laughs> बिल्कुल सर।
तो मैं अंतोगत्वा यही मैसेज देना चाहूँगा कि चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.
चलिए, तो बहुत अच्छा लगा मुझे भी बात करके Rajan Sir से। काफ़ी दिनों से इच्छा थी कि सर मेरे शो पर आए और आज संडे का दिन है, सर का इंस्टीट्यूट बंद है और मेरा भी स्कूल कोचिंग वगैरह सारा बंद है, तो दोनों आदमी फ्री थे, तो सर से छोटी सी मीटिंग हुई। उसके बाद हम लोग जो है इस इंटरव्यू के लिए पूरी तरीके से यहाँ पर मौजूद हैं आपके सामने में। तो आपके मन में कोई भी प्रश्न है कॉमर्स से रिलेटेड तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, हम उसका उत्तर देंगे। अगर वो प्रश्न मेरे समझ से बाहर होगा, क्योंकि मैं कॉमर्स बैकग्राउंड का टीचर नहीं हूँ, मेरा सब्जेक्ट मैथ्स है, तो मैं सर से सलाह लेकर के आपके कमेंट का रिप्लाई जरूर करूंगा कि इसका उचित आंसर क्या होगा। और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, अगर वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक करें। और अंत में आपसे विदा लेते हैं। जय हिंद।